सभी किसान भाइयों को नमस्कार। चैनल पे आप सभी का स्वागत करते हैं। जिस खेत में आपने पहले देखा था, हमने रूटावेटर से तीन बार पत्ती की जुताई करके फिर बाद में टीलर मैडे से दवा दिया था। कई दिन ये दवा रहा, हमने इसके धोरे धारे सेट कर लिए। अभी आधा खेत जो है छोल चल रही है, ये एक ट्रोली गन्ना छुला पड़ा है और भी छुल रहा है, करीब पाँच ट्रोली गन्ना हो रहा है खेत में। मौसम गमगीन है, बारिश हो सकती है, इसलिए आज इसे टीलर से तैयार कर रहे हैं। बबलू भाई ट्रैक्टर चला रहे हैं। इसकी करीब दो बार जुताई की जाएगी। ये जो है उत्तर दक्षिण उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम की तरफ जुताई होगी इसमें दो बार। फिर घर से बीज खाद लाया जाएगा और फिर रूटावेटर से इसकी फाइनल जुताई करके इसे दो दो बार जुताई करके खेत को बिल्कुल ओके कर देंगे। मैसी ट्रैक्टर जुताई कर रहा है लो के फोर्थ गियर में, हाई में नहीं लगाया हुआ है क्योंकि इसके अंदर पत्ती जो है बहुत ज़्यादा दबी हुई है। देख सकते हैं आप, अब भी पत्ती निकल रही है। ये देख सकते हैं कितनी ज़्यादा पत्ती जो है ज़मीन में से निकल रही है। लेकिन करीब 50 से 70 परसेंट तक पत्ती गल चुकी है। बेनिफिट मिलेगा इस चीज़ का, आगे देखते हैं किस तरह का बेनिफिट हमें मिलता है। किसान भाई काफ़ी खुश हैं और भी किसान जो हमारे आसपास के हैं वो आके खेत को देख रहे हैं और आगे भी वो ये नज़र रख रहे हैं कि देखते हैं किस तरह का गेहूं इस खेत में निकलता है। क्योंकि हमने जो ये सामने वाले खेत में आपने देखा था न्यू हॉलैंड चला था, इसका बेनिफिट देखा हमने, इस बार हमें दिखाई दे रहा है गन्ना काफ़ी अच्छा हुआ इसमें। पहली बार का गेहूँ का गन्ना था क्योंकि मिट्टी पलटवाने के बाद में हमने गेहूं बोए, गेहूं काफ़ी अच्छे हुए। फिर गन्ना पहली बार का अच्छा हुआ, दूसरी बार की पेडी है, अगले साल के लिए इसमें तिबरसी रखेंगे जो कि फरवरी में ये पेडी कटेगी। और अब ट्रैक्टर यहाँ जुताई कर रहा है टीलर की, दो दो बार इसमें टीलर होगा और उसके बाद में गेहूं और बीज खाद बखेर के बहुत अच्छी तरह से।
काफ़ी शानदार जुताई करते हुए, क्योंकि हमें ऐसा लगा था कि जब इसमें हम टीलर चलाएँगे तो जो नीचे पत्ती दबी हुई है, वो टीलर को में जो है जाम लगाएगी, टीलर को नहीं चलने देगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, टीलर बहुत अच्छा चला और करीब हम यहाँ की सूद कर लेंगे, इस तरफ़ की इतनी सूद करके जो है हम इसमें गेहूँ की बुआई कर देंगे। और जो आगे का खेत खाली होगा वो बिल्कुल जैसे हमारे बुज़ुर्ग करते थे कि जितना भी खाली हुआ उतना ही बो देते थे और बाकी जो था वो आगे जुताई करके फिर आगे बोते थे, इसीलिए गेहूँ जो है काफ़ी निकलते थे। तो दोस्तों, अपने खेती में बदलाव करते रहें, फ़सल चक्र ज़रूर अपनाएँ। बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड और रासायनिक खादों के पीछे ज़्यादा ना भगे, देसी खाद की जुताई जो है खेत में ज़रूर करें। हरी खाद भी ज़रूर बोएँ अगर मौका लगता है आपका। पत्ती की जुताई करें, खेत में कभी भी पत्ती ना उठवाएँ, ना जलाएँ। थोड़ी मेहनत कर लें, उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। देखो, हमने अलग तरह का थोड़ा सा प्रयोग करने की कोशिश करी तो हमारा प्रयोग जो है सौ परसेंट जो है सफल हो गया। अगर हम सभी की सुनते रहते और अपनी तरफ़ से कोई कोशिश ना करते तो शायद आगे भी हमें कुछ ना पता चलता। क्योंकि आपको भी ये बात इसलिए पता चल रही है क्योंकि फ़ोन है, फ़ोन से वीडियो बनाई जा रही है, यूट्यूब पे अपलोड हो रही है तो जो भी अच्छी बुरी बात है वो सामने आती है। तो हमें यही अच्छा लगा। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात आप ये देखो कि जैसे इसमें हमने पत्ती की जुताई करी, जैसे इसमें तीन बार रोटावेटर हुआ और कई कई फांट दोबारा तिबारा भी आए जहाँ ज़्यादा पत्ती थी तो बिल्कुल भी झुंडे का नामो निशान नहीं है, नीचे से बिल्कुल भी झुंडा नहीं निकल रहा है, क्योंकि पत्ती जोतने के चक्कर में झुंडा बिल्कुल ख़त्म है। पत्ती कहीं कहीं पत्ती दिखाई दे रही है जो टीलर से जो है थोड़ी खुल के सामने आ रही है। अब इसे हवा लग जाएगी और अब हम टीलर करने के बाद में घर से जो बीज खाद लाएँगे वो भी आपको दिखा देंगे, हो सका तो इसी वीडियो में जोड़ देंगे फाइनल जुताई भी। और जो भी आपके विचार हैं वो कमेंट में ज़रूर दें, उसका बेनिफिट आगे आने वाले समय में मिलता है, क्योंकि कोई ना कोई बात ऐसी पता चलती है जिससे आने वाले समय में हमें, आपको या अन्य भी किसी जो अपने किसान भाई हैं, दोस्त हैं, उन्हें जो है किसी ना किसी तरह का फ़ायदा तो ज़रूर होता ही होता है। इन चीज़ों से कभी भी नुकसान नहीं होता। बस थोड़ा सा यो है, कि थोड़ा समय देना पड़ता है, जैसे हम भी वीडियो बना रहे हैं, अपना समय दे रहे हैं, और आप भी अगर वीडियो देखते हैं तो आपका भी बहुत बहुत आभार है, धन्यवाद है। और जब कोई भाई कमेंट करते हैं तो उनका तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है कि इन्होंने वीडियो तो देखी देखी, अपने जो सुविचार हैं वो भी हमें देने की कोशिश करी। तो कमेंट और लाइक बहुत ज़रूरी है वीडियो को जो है मतलब पॉपुलर और पावरफुल बनाने में, क्योंकि दोस्तों ये एक प्रयोग ही था हमारा। अब से पहले हमने कभी रोटावेटर से पत्ती ना जोती थी, ना कहीं देखी थी। सुनी तो थी कि किसी ने हैरो से काट दी, किसी ने रोटावेटर से काट दी, लेकिन एक आध बार काटने के बाद उन्होंने फिर ये फार्मूला आगे नहीं बढ़ाया कभी भी। मतलब दी एंड ही रखा है इसका कि तन मन सा कर दिया और बस फिर कहता बेकार है बेकार है, बहुत तेल फूक गया। लेकिन दोस्तों अब आप ये देखो, हम गोबर की खाद ना तो हमने अपनी कूड़ी पर से उठा के डाल ली, ना हमने किसी की मोल की ली। नहीं तो गन्ना डलने से भी पहले हमारे सिर में यही दर्द रहता था कि किस तरह से हम गोबर की खाद का जुगाड़ करें, कहाँ से हम गोबर की खाद लाएँगे, कितने मजदूर करने पड़ेंगे, ट्रॉली ढोएँगे, दो दो तीन तीन ट्रॉली रखनी पड़ती थी, ट्रैक्टर भी मांगना पड़ता था। लेकिन अगर ये प्रयोग सफल होता है तो बीच बीच में ऐसा करेंगे कि एक टुकड़ा अपना ऐसा कर लिया जिसमें इन दिनों में आलू लगवा लिए, ज्वार बोली, गेहूं के बाद में ज्वार बोली, उसमें जो है गोबर की खाद डलवा दी, आलू लगवा दिया, आलूओं का जो है गन्ना लगवा दिया। क्योंकि दोस्तों ये फार्मूले हमने पहले करे हैं अपने खेतों में प्रयोग, इनमें ही हुए हैं, इसमें बहुत आलू बुए हैं खेत में, इनमें सब में बहुत बहुत आलू बुए हैं कई साल तक, और जो है चावल भी लगा है। तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त गन्ना बहुत ही कम लागत में हुआ है इनमें। लेकिन अब जो है धीरे धीरे गन्ना जो है डाउन होने लगा है, पिटने लगा है। तो इसका मतलब फसल जो है फसल चक्र दोबारा से मांग रही है। तो ये जो हमने इसमें पत्ती जोती थी ये भी फसल चक्र का ही एक रूप है, जो सूखी पत्ती की जुताई करी है इसमें। और आगे देखते हैं आप सभी के आशीर्वाद से, प्यार मोहब्बत जो दुआएं हैं अपने दोस्तों की, उनसे आगे कितनी सफलता मिलती है। ये आगे जो है गेहूं की फसल और उससे बाद में भी, क्योंकि दोस्तों ये जो पत्ती है ये गेहूं की फसल में तो बहुत कम असर दिखाएगी, लेकिन जो आने वाले टाइम में जो गन्ना बुएगा उसमें भी जो है हमने देख लिया है कि इसमें कोई चिलर वगैरह या तोता हड़ ला के गहरी से गहरी जुताई करने की कोशिश करेंगे, इसमें जो है मिट्टी नहीं पलटवाएंगे, क्योंकि मिट्टी पलटवाने से जो है किसान का अमाउंट बढ़ता है बीघे का, क्योंकि उसके बाद में फिर कंप्यूटर लेवलर भी करवाना पड़ता है। तो दोस्तों हर खेत में अलग तरह का प्रयोग करेंगे और जो भी होगा वो आपके सामने आएगा। लगातार वीडियो पर बने रहें, अपना प्यार देते रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद, जुड़े रहिए।